दोस्तों इस दुनिया में जन्मे हुए सभी लोगों को एक ना एक दिन इस खुबसूरत जहां को छोड़ कर जाना होता है मगर दुनिया में कुछ लोग सिर्फ जीने के लिए आते हैं मौत तो महज उनके सरीर को खत्म करती है आज मैं बात करने जा रहा हूँ भारत की बहादुर बेटी कल्पना चावला की भले ही एक फरवड़ी 2003 को कोलंबिया इसपेस सटल के दुरगटना ग्रस्त होने के साथ कल्पना की उड़ान रुख गई लेकिन आज भी वह दुनिया के लिए एक मिसाल है दोस्तो सोच को कोई नहीं रोग सकता सोच हमेशा उड़ान भरती आई है और भरती रहेगी अंत्रिच की परी कहे जाने वाली कल्पना चावला का जन हर्याडा के करनाल में हुआ था कल्पना अंत्रिच में जाने वाली पहली भारतिय थी उनके पिता का नाम बनारसी लाल और मा का नाम संज्योती है बच्पन में सभी लग उन्हें प्यार से मोटू करकर गुलाते थे दोस्तो कल्पना नाम के अनुरूप ही बच्पन से वे बहुत ही कल्पना भरी सोच रखती थी वो हमेशा आकास और उसकी उचाईयों के बारे में सोचती रहती अपने पापा से विमान और चांद तारों के बारे में बाते गिया करती थी कल्पना की प्रारंबिक पढ़ाई करनाल की ट्राइगोर स्कूल में हुई फिर कल्पना ने 1982 में चंडिगड इंजिनिरिंग कॉलेज से एरोनौटिकल इंजिनिरिंग की डिग्री ली उसके बाद वो अपने ख्वाबों को पूरा करने अमेरिका चली गई जहां उन्होंने कोलुराटो यूनिवर्सिटी से पिच्डी की उपादी प्राप्त की उनकी लगन और मेहनत को देखते हुए बाद में चलकर उन्हें अंत्रिच मिसन की टॉप 15 की टीम में सामिल किया गया और देखते ही देखते उन 6 लोगों की टीम में भी उनका नाम आ गया जिनें अंत्रिच में भेजा जाना था और इसी तरह कल्पना के सपनों को अब पंक लग चुके थे उनका पहला अंत्रिच मिशन 19 सुवंबर 1997 को 6 अंत्रिच श्यात्रियों की टीम के साथ अंत्रिच सटल कोलंबिया की उड़ान STS 87 से सुरू हुआ कल्पना चावला अंत्रिच में उड़ने वाली प्रथम भारतिय महिला थी यह मिशन सफलता पूर्वक 5 दिसंबर 1997 को समाप्थुगा उस मिशन के बाद भारत के टैलेंट को पूरे विश में पहचाना जाने लगा जिस समय भारत के लोगों को अंत्रिच की समझ भे नहीं थी उस समय भारत की बेटी कल्पना चावला ने अंत्रिच में जाकर पूरे विश्व जगत में भारत का पर्चम लहराया था सभी ने उनके जजबे को सलाम किया और पात साल के बाद पुनह नासा ने उन्हें अंत्रिच में जाने के लिए चुना कल्पना चावला की दूसरी उडान 16 जनवरी 2003 को कोलंबिया इसपेस सिटल से ही आरम होई यह 16 दिन का मिशन था इस मिशन पर उन्होंने अपने सहयोगी के साथ मिलकर लगबग अस्सी परिच्छन और प्रयोग किये लेकिन फिर वो हुआ जिसे सोच कर आखे भराती है हाथों में फूल लिये हुए स्वागत के लिए खड़े वैक्यानिक और अंत्रिच्छ प्रेमी सहित पूरा विस्व उस नजारे को देखकर सोक में डूब गया धरती पर उतरने से सिर्फ 16 मिनट रह गये थे तभी अचानक सटल बलाष्ट हो गया और कल्पना के साथ ही साथ सभी अंत्रिच्छ यात्री मारे गए दोस्तो भले ही कल्पना उस दुरगटना की सिकार हुई हो लेकिन वो आज भी हमारे दिलों में जिन्दा है वो आज पूरे विस्व के लोगों के लिए आदर्स है दोस्तो मैं पुना वही बात दोहराना चाहता हूँ कि दुनिया में कुछ लोग सिर्फ जीने आते हैं मौत तो महज उनके सरीर को खत्म करती है आपका बहमूले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं मैं हर रोज एक नई इंस्पिरेशनल और मोटिवेशनल वीडियो के साथ आता हूँ दोस्तो अगर आप हमारे वीडियो को मिस नहीं करना चाहते तो क्रिपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद